हेलो फ्रेंट्स आज हम वाजू को बहुत ही सुनार सा डिजान बनाएंगे सबसे पहले हमारी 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 बाजू के लाइंट है उतना यह चुड़ाई की पट्टी ले लिए इसी कलर की उसके बाद हम सेंट्र से अपनी बाजू को कट कर देंगे कट करने के बाद यह हमारे दो पीचीज हो गई हमारे पास अब हम यह पट्टी पर डिजाइन बनाएंगे इस तरह से यह हम यल्लू कलर के कुछ पिछ लिए हमने 3.5 इंच लंबे सब्सक्राइब करेंगे एक बार फिर से हम इनको फॉल्ड करेंगे और अपने यह जो पट्टी है इसके उपर इस तरह से लगा लेंगे करेंगे इसे ही हम सब्सक्राइब को अटाच कर लेंगे दूसरे के पाश सेम इसी तरह से हम दूसरे शाइड बीन को इसी जैसे लगा है हमने एक साइड दूसरे शाइड बीन को रेडी करेंगे चारो को विल्कुल हमने सामने लगाएंगे हमें लगाओ अब यह हमने दोनों तरह से पट्टी को लगा लिए अब हम अपनी बाजू के एक पार्ट को इसके उपर आखेंगे और जो सिलाई हमने लगा रखिए उसी के से उपर से एक और सिलाई लगा देंगे से इसी तरह से हम यह जो पट्टी लगाई है इसी तरह से हम बाजू का रखिए इसके उपर जॉइंट कर लेंगे से एक तरह से हम यूइज कि यह वारे बाद जो इस तरह से जॉइन्ट हो चुपी है अब हां इसमें इस तरह से इसको रखेंगे चांटर में इसलाई लगाएंगे कि वारे बाद कि अब्सक्षण सबस्टित कर दो दो कि भॉपी कि एड़ी स्ट्ड़ का कि एड़ी देड़ी घॉबेया के एंड़कि थुपी में वारे रखेंगे जा है कि इसी तरह हम दूसरी तरह भी शिलाई लगा लेंगी एक यह लोकलर के हमने पट्टी ली है दू इंच चोड़ी उसको इस तरह से रखेंगे और इस तरह से अपनी बाजो को उसके ओपर रखेंगे लेकी नाली पर एक शिलाई लगा लेंगे हुआ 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 है ज़िप है इस साने कि अराफ़ घ्रच है इस्टी को हम हुआ हाँ कर देंगे एकश्च rif इसके बाद हम इस वाले पार्ट को अपर की तरफ अटेच्स करेंगे पहले हाफ ही इंस मोड़ेंगे और इसके बाद एक किनारी पर इस तरह शेक शिलाई लगाएंगे इस तरह शेक हमारी बाद इस तरह शेक बाद दिखेगी बनने के बाद अब हम इसमें फैगलू की मदद से मोटी अटेच्स करेंगे इस तरह शेंटर में हमारे मोटी अटेच हो चुके हैं ये सिंपल सावा जो डिजाइन आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना ने भूले थैंक यू